तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fastrack revolt X smart watch को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके एक एक फीचर्स कैसे यूज़ कर सकते हैं, कंप्लीट स्मार्ट वॉच का सेटअप जो है कैसे कर सकते हैं, कंप्लीट स्मार्ट वॉच को कैसे यूज़ कर सकते हैं, वही इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं हमारा स्मार्ट वॉच यहाँ पे ऑन है एंड आपका भी स्मार्ट वॉच ऑन होगा तो कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस आएगा। एंड उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें हमारे फ़ोन पे चले जाना है एंड फ़ोन के प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पे आपको चले जाना है। वहाँ से आपको फास्ट्रैक रिफ्लेक्स वर्ल्ड करके ये ऐप है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। सो यहाँ पे देख सकते हैं इस ऐप को मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है। एंड इसको इंस्टॉल करने के बाद डायरेक्ट इसको ओपन नहीं करना है। इसको ओपन करने से पहले कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपके फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए, आपके फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए एंड आपके फ़ोन में जो है लोकेशन ऑन होना चाहिए। इस सभी चीज़ों का आपको ध्यान रख लेना है, ये सभी चीज़ें ऑन कर देने हैं। उसके बाद जो है ऐप को ओपन करना है कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे देख सकते हैं ऐप को हमने ओपन कर दिया है, यहाँ पे ऐप जो है ओपन हो रहा है कुछ इस तरीके से, यहाँ पे देख सकते देख सकते हैं। सो कुछ ऐसा ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे सबसे नीचे एक ऑप्शन है स्किप टू साइन अप, यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पे I have read and accept पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे टिक करने के बाद यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है नीचे। इतना क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे स्किप these step पे क्लिक कर देना है यहाँ पे कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है एंड मोबाइल नंबर डालने के बाद एक ओटीपी आएगा उस मोबाइल नंबर पे, वो डाल के वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए ये हम कर लेते हैं। सो देख सकते हैं ओटीपी डाल के वेरीफाई करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको कैमरे के सामने एक परमिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे वाइल यूजिंग the app पे क्लिक कर देना है। लोकेशन के सामने भी यहाँ पे परमिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। वाइल यूजिंग the app पे क्लिक कर देना है। कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा एंड उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन दो तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। एक तो जो ये क्यूआर कोड है यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे अगर आप स्मार्ट वॉच में आओगे स्लाइड इधर करोगे एंड यहाँ पे देख सकते हो एक क्यूआर कोड देखने के लिए मिलता है, तो इसको भी स्कैन करके आप कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन अगर क्यूआर कोड अगर स्मार्ट वॉच आपका ऑन है, क्यूआर कोड अगर नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से सर्च मैनुअली पे क्लिक करके कुछ इस तरीके से सर्च मैनुअली पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे सर्च में हमारा स्मार्ट वॉच आ जाएगा जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो थोड़ा सा हमें वेट करना है, यहाँ पे सर्चिंग हो रहा है, यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं एंड ध्यान रखना है आपका स्मार्ट वॉच जो है ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो आ गया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो स्मार्ट वॉच पे हम क्लिक कर देते हैं। स्मार्ट वॉच पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो कनेक्टिंग स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पे देख सकते हो कनेक्टेड सक्सेसफुल हो गया है, पेयरिंग जो है सक्सेसफुल हो गया है। एंड अभी जो हमारा स्मार्ट वॉच जो है स्मार्टफोन से कनेक्ट हो गया है। एंड यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे स्लाइड डाउन करूँ, यहाँ पे देख सकते हो जो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन ये रेड होगा एंड कनेक्ट होने के बाद ये वाइट हो जाता है कुछ इस तरीके से। इसी के साथ आगे बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हो ब्लूटूथ पेयरिंग का ऑप्शन आ गया है, तो यहाँ पे हम पेयर पे क्लिक कर देते हैं।
पेयर पे क्लिक करते ही स्मार्ट वॉच जो है ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आप ऊपर में देख सकते हो। एंड ये अगर ब्लूटूथ पेयरिंग का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको मैनुअली जो है ब्लूटूथ सेटिंग में चले जाना है। एंड ब्लूटूथ सेटिंग में जाके आपको ध्यान से जो ये देख सकते हो एफ टी थ्री एट ये कंप्लीट जो है ब्लूटूथ है, इसको कनेक्ट करना है। तो ये स्मार्ट वॉच को ब्लूटूथ से मैनुअली जाके ब्लूटूथ सेटिंग से कनेक्ट करना है, अगर कनेक्ट करने का ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं आता है तो। सो ध्यान से आपको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम डाल सकते हो, जो भी नाम है यहाँ पे मैंने डाल दिया है, कंटिन्यू करता हूँ। यहाँ पे जेंडर सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे अपना हाइट आप सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप अपना वेट सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से कितने घंटे आप सोना चाहते हो वो सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप वर्कआउट का टाइमिंग आप सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप स्टेप्स गोल अपने सिलेक्ट सेट कर सकते हो, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, इसको मैं फिलहाल स्किप कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक और परमिशन का ऑप्शन आया है, यहाँ पे वेदर के सामने परमिट का ऑप्शन है, क्लिक कर देना है। यहाँ पे फ़ोन डीएनडी के सामने भी परमिट का ऑप्शन है, यहाँ पे भी हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पे फास्ट्रैक रिफ्लेक्स जो ऐप है उस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे परमिशन को ऑलो कर देना है। उसके बाद फिर से हम बैक आ जाते हैं हम अपने ऐप पे। एंड यहाँ पे देख सकते हो अभी हमारा स्मार्ट वॉच कंप्लीट जो है कनेक्ट है स्मार्टफोन से। एंड चलिए देखते हैं आगे और फीचर्स जो है हम कैसे यूज कर सकते हैं। सो, यहाँ पे देख सकते हो स्मार्टफोन में भी जो है आप स्टेप्स वगैरह यहाँ पे आप देख सकते हो, कैलोरीज काउंट भी यहाँ से देख सकते हो। एंड चलिए मेन सेटिंग्स जो है उसके तरफ हम बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि स्मार्ट वॉच का साइन बना हुआ है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वॉच फेसेस आप सेट कर सकते हो। सो कोई भी वॉच फेसेस अगर सेट करना है तो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे व्यू ऑल करके और भी वॉच फेसेस यहाँ पे देख सकते हो। सो अगर मुझे ये सेट करना है स्मार्ट वॉच पे तो इस पर मैं क्लिक करूँगा एंड उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल ऑन वॉच पे मैं क्लिक कर दूंगा। इंस्टॉल ऑन वॉच पे क्लिक करते ही यहाँ पे सेटअप होना स्टार्ट हो जाएगा एंड हमें थोड़ा सा वेट करना है। एंड यहाँ पे फिर से एक ऑप्शन है इंस्टॉल ऑन वॉच, फिर से यहाँ पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। सो देख सकते हैं इंस्टॉलिंग जो है स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो परसेंट शो कर रहा है। ये हंड्रेड परसेंट होता ही हमारा ये फोटो जो है पिक्चर जो है स्मार्ट वॉच पे सेट हो जाएगा। सो देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट हो गया है, काफ़ी फास्ट यहाँ पे सेट हो गया है। एंड यहाँ पे देख सकते हो सो यहाँ पे अपडेट फेल्ड हो गया है, देख सकते हो अपडेट यहाँ पे फेल्ड हो गया है। फिर से हम ट्राई करते हैं, फिर से यहाँ पे इंस्टॉल ऑन वॉच पे क्लिक करते हैं, फिर से एक बार यहाँ पे हम क्लिक करते हैं एंड फिर से हम यहाँ पे वेट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो परसेंट शो कर रहा है एंड हंड्रेड परसेंट होने का हम वेट करते हैं। फिर से अपडेट यहाँ पे फेल्ड हो गया है। सो यहाँ पे आपने देखा दो बार हमने ट्राई किया लेकिन ये जो फेल्ड हो रहा है सेट नहीं हो रहा है। तो प्रॉब्लम क्या है वो देखते हैं। सो यहाँ पे जैसे कि अगर हम वॉच पे आते हैं, डिस्प्ले पे अगर हम क्लिक करके रखते हैं कुछ इस तरीके से, तो कुछ वॉच फेसेस जो है आप वॉच से ही चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो।
सो, इसमें से कोई एक वॉच फेसेस आपको हटाना होगा तभी जो आप एक नया वॉच फेसेस सेट कर पाओगे। तो यहाँ पे देख सकते हो जितने ही वॉच फेसेस अभी वॉच में है वो यहाँ पे दिखेंगे, यहाँ पे शो करेंगे। सो, इनमें से जिनके जगह पे आप इसको सेट करना चाहते हो उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो सपोज मुझे इसके जगह पे ये वॉच फेसेस के जगह पे मुझे इसको सेट करना है तो इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा कुछ इस तरीके से, देख सकते हैं सिलेक्ट हो गया है। उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल ऑन वॉच पे मैं क्लिक करूँगा कुछ इस तरीके से, फिर से इंस्टॉल ऑन वॉच में मैं क्लिक कर दूंगा। एंड अब देखेंगे जो हमने सिलेक्ट किया है वो डिलीट हो जाएगा एंड ये जो वॉच फेसेस है हमारे वॉच पे सेट हो जाएगा। सो यहाँ पे देख सकते हैं अभी जीरो परसेंट है एंड थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं हंड्रेड परसेंट होने का। सो अभी भी देख सकते हैं यहाँ पे सेटअप स्टार्ट हो गया है एंड देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो गया है एंड कंप्लीट सेटअप हो गया है। एंड अभी अगर मैं वॉच में दिखा दूं तो देख सकते हो जो हम फोटो सेट कर रहे थे, जो वॉच पे से सेट कर रहे थे, यहाँ हमारा स्मार्ट वॉच पे सेट हो गया है। सो कुछ इस तरीके से कंप्लीट कोई भी वॉच फेसेस जो है स्मार्टफोन से आप चेंज कर सकते हो इसके ऐप से। अब बात करें आप खुद का फोटो कैसे वॉच पे सेट कर सकते हो। सो यहाँ पे देख सकते हो जो आप यहाँ पे स्मार्ट वॉच वाले ऑप्शन में आते हैं तो यहाँ पे सबसे ऊपर वॉच फेसेस में एक कस्टम का ऑप्शन है, तो कस्टम वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फोटो यहाँ पे गैलरी पे क्लिक करना है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद गैलरी से आपको आपके जो है फोटो जो भी सेट करना है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ अपने हिसाब से। यहाँ पे आप क्रॉप भी कर सकते हो, सो यहाँ से मैं क्रॉप कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, नेक्स्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। इतना करने के बाद देख सकते हो कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, देख सकते हो यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इंस्टॉल ऑन वॉच पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पे इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पे हम हंड्रेड परसेंट होने का वेट करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हम वेट करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट हो गया है एंड ये खुद का फोटो हम गैलरी से सेट कर रहे हैं एंड कुछ इस तरीके से कोई भी फोटो आप गैलरी से स्मार्ट वॉच पे सेट कर सकते हो। देख सकते हो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो गया है एंड हंड्रेड परसेंट होते ही अभी आप देख सकते हो किसी सो अभी आपने देखा हम खुद का भी जो फोटो सेट कर रहे थे वो फेल्ड हो गया, सेट नहीं हुआ। तो ये प्रॉब्लम आपके साथ भी आ सकता है, आप कैसे सेट करना है। सो ऐसे हम बैक आ जाते हैं फिर से वॉच फेसेस वाले ऑप्शन पे, यहाँ से हम वॉच वाले ऑप्शन पे फिर से आ जाते हैं एंड यहाँ पे कोई भी वॉच फेसेस पे आपको क्लिक करना है, कोई भी वॉच फेसेस पे, खास करके जो स्मार्ट वॉच में सेट ना हो वही उस उसी पे क्लिक करें। सो यहाँ पे इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। सो जैसे कि मैं बता, बताया ये सभी वॉच फेसेस जो है वॉच पे सेट रहते हैं, ऑलरेडी ये वॉच में है। तो यहाँ से कोई भी नया सेट करने के लिए एक डिलीट करना होगा या रिप्लेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे खुद का फोटो सेट करना है तो ये वाला वॉच फेसेस जो है मैं यहाँ से डिलीट करूँगा। तो इसको मैं पहले सिलेक्ट कर लिया है, उसके नीचे देख सकते हो डिलीट का बटन है, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। सो देख सकते हो यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रहा है एंड अभी जो ये डिलीट हो जाएगा हमारे वॉच से। एंड देख सकते हैं प्रोसेसिंग हो रहा है एंड ये जो है डिलीट हो गया है। एंड अब चलते हैं, अब अब हम अपना खुद का जो है फोटो सेट करते हैं। यहाँ पे कस्टम वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं, यहाँ से हम गैलरी में चले जाते हैं, खुद का फोटो सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं कुछ इस तरीके से, नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं।
उसके बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके से दिखेगा एंड फिर से हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। एंड अब इंस्टॉल ऑन वॉच पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं, इंस्टॉलिंग वॉच फेसेस यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। एंड यहाँ पे हमें थोड़ा सा वेट करना है, जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा तो हमारा खुद का फ़ोटो जो है वॉच पे सेट हो जाएगा। सो यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड परसेंट होने ही वाला है। एंड फाइनली यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो गया है एंड यहाँ पे सेट हो गया है। एंड अभी हम देखते हैं वॉच में देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारा खुद का फ़ोटो जो है जो हम गैलरी से सेट कर रहे थे वो वॉच फेसेस में यहाँ पे सेट हो गया है, वॉच पे सेट हो गया है। सो कुछ इस तरीके से कोई भी पिक्चर, कोई भी फोटो अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो मैंने जैसे बताया सेम आपको करना है। एंड कुछ इस तरीके से जो है कोई भी फ़ोटो आप गैलरी से आप स्मार्ट वॉच पे सेट कर सकते हो। चलिए आगे देखते हैं और फीचर्स आप क्या कैसे यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे देख सकते हो एक सेटिंग्स का ऑप्शन है सबसे लास्ट में, तो यहाँ पे आ जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे एक परमिशन मांग रहा है, यहाँ पे आपको ऑलो कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो सेटिंग्स में आने के बाद सबसे जो पहली चीज़ करनी है वो है यहाँ पे नोटिफिकेशन को ऑन करना है। तो यहाँ पे टर्न ऑन नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे जो ऑलो वाला ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक कर देना है, ऑलो कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन ओपन होगा, यहाँ पे फास्ट ट्रैक रिफ्लेक्स जो ऐप है इसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से इसको परमिशन दे देना है, उसके बाद ऑलो कर देना है। फिर से यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं अपने ऐप पे एंड फिर से यहाँ पे एक और फ़ोन कॉल का परमिशन मांग रहा है, इसको भी आपको ऑलो कर देना है। ध्यान से इस सभी परमिशंस को ऑलो करना है वरना प्रॉब्लम आ सकता है आगे चल के। उसके बाद भी यहाँ से हम ऑलो कर देते हैं, फिर से यहाँ पे फिर से हम ऑलो कर देते हैं। एंड कॉन्टेक्ट का परमिशन मांग रहा है, इसको भी यहाँ से आपको ऑलो कर देना है। फिर से यहाँ पे हम ऑलो कर देते हैं। अब कोई भी कॉल वगैरह आएगा स्मार्टफोन पे तो स्मार्ट वॉच पे भी शो होगा, वहाँ से रिसीव करके आप बात भी कर सकते हो कॉल पे। एंड कोई भी व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन मैसेजेस वगैरह आता है वो भी आप स्मार्ट वॉच में रिसीव कर पाओगे, देख पाओगे। एंड यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन है ऑल ऐप्स का, तो ऑल ऐप्स पे यहाँ पे क्लिक करते हो तो जिन जिन ऐप्स का आपको नोटिफिकेशन नहीं चाहिए वो चीज़ों को जो है यहाँ से ऑफ कर देना है। जैसे कि मुझे यहाँ पे कैलकुलेटर का नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, यहाँ पे आप क्रोम का नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, यहाँ पे आपको कंपास का नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, यहाँ पे हमें और भी जो फीचर्स हैं यहाँ पे फेसबुक का नोटिफिकेशन नहीं चाहिए। तो ये सभी चीज़ें यहाँ से आप ऑफ करते हो एंड यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। सो कुछ इस तरीके से यहाँ से ऑन ऑफ आप कर सकते हो। चलिए एक बार आपको व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन सेंड करके दिखा दूँ कैसे वर्क करता है। सो मैंने एक दूसरे फ़ोन से इस फ़ोन के व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन मैसेज सेंड कर दिया है एंड देख सकते हैं स्मार्टफोन में भी रिसीव हो गया है एंड यहाँ पे हमारे स्मार्ट वॉच में भी रिसीव हो गया है मैसेज, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से।
सो, कुछ इसी तरीके से सोशल मीडिया का कोई भी या फिर मैसेजेस नोटिफिकेशंस वगैरह आता है तो कुछ इस तरीके से आप रिसीव कर पाओगे, देख पाओगे। एंड अगर कॉल भी आता है तो कुछ इस तरीके से कॉल आएगा एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से कॉल को आप रिसीव करके एंड कॉल पे बात भी कर सकते हो। चलिए आगे देखते हैं और कुछ फीचर्स का आप कैसे यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे देख सकते हो एक my watch करके ऑप्शन है, तो my watch वाले ऑप्शन में हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन है फेवरेट कॉन्टेक्ट्स का, तो यहाँ पे फेवरेट कॉन्टेक्ट्स वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं कुछ इस तरीके से। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से जो भी कॉन्टैक्ट आप सेट करना चाहते हो वो सिलेक्ट कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो रहा है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ लाइव करके। सो यहाँ पे देख सकते हो प्रोसेसिंग हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग रहा है, थोड़ा सा हम वेट करते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे देख सकते हो सभी कॉन्टैक्ट आ गए हैं। तो जो भी कॉन्टैक्ट यहाँ से आपको सेट करना है वो सिंपली आपको सिलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे कुछ ऑलरेडी सिलेक्टेड है उसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ कुछ इस तरीके से। एंड जो आपको सेट करना है बस वही आपको सिलेक्ट कर लेना है, बाकी को यहाँ से हटा देना है। सो यहाँ से फिलहाल मुझे ये सेट करना है तो इसको मैं रहने दूंगा, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दूंगा। सो ये कस्टमर केयर का नंबर है, इसको मैं सेव करके दिखाता हूँ। सो देख सकते हो यहाँ से सेट हो गया है। एंड ये अब कॉन्टैक्ट जो है हमारे स्मार्ट वॉच में दिखेगा। तो कुछ इस तरीके से कुछ कॉन्टैक्ट यहाँ पे 10 कॉन्टैक्ट जो है यहाँ से सेट कर सकते हो जो कि स्मार्ट वॉच पे आप देख सकते हो एंड वहाँ से क्लिक करके कॉल भी कर सकते हो। फिर से my watch वाले ऑप्शन में जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऑप्शन है यहाँ पे, जैसे कि वेदर अपडेट को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। सो यहाँ पे अभी ऑन है एंड टर्न ऑफ पे क्लिक करके आप ऑफ भी कर सकते हो। और भी कुछ चीज़ें यहाँ से आप कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे अपडेट वॉच का एक ऑप्शन है। सो अपडेट वॉच पे अगर हम क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा एंड यहाँ पे आपको हर हफ्ते चेक करते रहना है, कोई भी अगर अपडेट आता है तो अपडेट कर लेना है। सो, कुछ यही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स जो आप इसके स्मार्टफोन से कर सकते हो, इसके ऐप से कनेक्ट करके जो स्मार्टफोन से आप कर सकते हो। कुछ चीज़ें आप स्मार्ट वॉच से क्या क्या यूज़ कर सकते हो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया, अगर आप डिस्प्ले पे कुछ इस तरीके से प्रेस करके रखते हो तो कुछ वॉच फेसेस आप चेंज कर सकते हो। इसी के साथ बात करें अगर हम स्लाइड अप करते हैं तो यहाँ से मैसेजेस वगैरह देख सकते हो। यहाँ से अगर आप स्लाइड यहाँ पर लेफ्ट करते हो तो यहाँ से आप steps, distance and calories count का यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से। इसी के साथ बात करें तो यहाँ से आप हेल्थ रिलेटेड फीचर्स का कुछ इस तरीके से यहाँ से यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से आप स्लीप मॉनिटरिंग का, यहाँ पे आप वेदर अपडेट का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से म्यूजिक कंट्रोल का यूज़ कर सकते हो। अगर आप डिस्प्ले पे स्लाइड डाउन करते हो तो यहाँ से देख सकते हो आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे ब्राइटनेस का ऑप्शन है तो यहाँ से आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। यहाँ से आप राइज टू वेक फीचर को ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से टॉर्च का यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। बीच में देख सकते हो ड्रेनिंग वाटर का फीचर है, तो जब भी आप पानी में यूज़ करें स्मार्ट वॉच को तो पानी में यूज़ करने के बाद एक बार इस वाटर ड्रेनिंग फीचर का जरूर यूज़ करें। तो कुछ इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप अलार्म भी सेट कर सकते हो, अलार्म का यहाँ पे ऑप्शन है, प्लस पे क्लिक करके अलार्म सेट कर सकते हो यहाँ से।
ऑल्सो बात करें तो यहाँ से आप सेटिंग्स में भी जा सकते हो। सेटिंग्स में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो डिस्प्ले का ऑप्शन है, यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइम भी आप सेट कर सकते हो, कितने सेकंड बाद जो है डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए वो भी यहाँ से आप सेट कर सकते हो। राइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ से भी राइज टू व्यू का जो ऑप्शन है, लिफ्ट टू व्यू का, उसको ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन है जहाँ से साइलेंट कर सकते हो। रिंगटोन का वॉल्यूम जो है कॉल आने पे कितना तेज रिंग होना चाहिए वो सेट कर सकते हो। यहाँ से वाइब्रेशन की इंटेंसिटी जो है वो आप एडजस्ट कर सकते हो। इसी के साथ बात करें यहाँ पे एक ऑप्शन है, सबसे नीचे आते हैं, यहाँ पे जनरल का ऑप्शन है। जनरल वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ से power off, restart and reset आप यहीं से कर सकते हो। साथ ही में चलते हैं इसके मेनू में। मेनू में जाने के लिए जो साइड वाला बटन है इसको एक बार प्रेस करना है तो मेनू में आ जाएंगे। यहाँ से भी फिटनेस का आप यूज़ कर सकते हो, यहाँ से आप फ़ोन का यूज़ कर सकते हो। जो फ़ोन वाला ऑप्शन है यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पर रिसेंट कॉल्स में जाके आप कॉल हिस्ट्री देख सकते हो, जो भी कॉल रिकॉर्ड्स होंगे। इसी के साथ बात करें फेवरेट कॉन्टैक्ट में आके जो भी कॉन्टैक्ट इसके ऐप से आप सेट करोगे वो यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। इसी के साथ आगे बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो डायल पैड का ऑप्शन है, तो यहाँ से कोई भी नंबर डायल करके डायरेक्ट जो है आप स्मार्ट वॉच से ही कॉल कर सकते हो। आगे और बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो फोन के नीचे वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन है, यहाँ से वॉइस असिस्टेंट का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड का यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको हेल्थ रिलेटेड फीचर्स भी काफ़ी सारे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि heart rate, S P O two, stress monitoring, sleep monitoring का भी यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ से एक देख सकते हो क्लॉक का ऑप्शन है। क्लॉक वाले ऑप्शन में जाने के बाद alarm, stop watch and timer का आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ से भी वेदर देख सकते हो, म्यूजिक कंट्रोल, कैमरा कंट्रोल का आप यूज़ कर सकते हो। फाइंड my phone का यूज़ कर सकते हो। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो हमारा फ़ोन जो है रिंग करना स्टार्ट हो जाएगा। इसके लिए जो है स्मार्टफोन स्मार्ट वॉच से कनेक्ट होना चाहिए। साथ ही बात करें तो यहाँ से कैलकुलेटर का भी आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप कैलेंडर का यूज़ कर सकते हो एंड यहाँ पे ऊपर नीचे करके यहाँ पे जो है मंथ को भी चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से। साथ ही बात करें तो यहाँ पे आपको दो गेम्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, तो यहाँ पे फन या टाइम पास के लिए जो है आप गेम्स को खेल सकते हो कुछ इस तरीके से। इसी के साथ बात करें तो यहाँ से भी सेटिंग्स का ऑप्शन है, तो यहाँ से भी आप सेटिंग्स में जा सकते हो। सो कंप्लीट कुछ इस तरीके से इस स्मार्ट वॉच को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके एक एक फीचर्स जो आप यूज़ कर सकते हो। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।